आपका नाम क्या है?
मेरा नाम शारदा है।
आप किस कक्षा में पढ़ती हैं?
मैं कक्षा आठ में पढ़ती हूँ।
आपके माँ पिता का नाम क्या है?
मेरी माँ का नाम दया और पिता का नाम रघुनाथ है।
अच्छा, आप कहाँ रहती हैं?
मैं रामनगर में रहती हूँ। आपके विद्यालय का नाम क्या है?
मेरे विद्यालय का नाम राजकीय बाल विद्यालय है।
आपके कक्षा अध्यापक कौन सा विषय पढ़ाते हैं?
मेरे कक्षा अध्यापक Hindi भाषा पढ़ाते हैं।
आपकी किस विषय में अधिक रुचि है?
मुझे भाषा पढ़ना अच्छा लगता है।
आपको भाषा पढ़ना क्यों अच्छा लगता है?
इसमें कविताएँ होती है, इसमें कहानियाँ होती हैं, इसमें नाटक होते हैं। हाँ हाँ, नाटक तो हम खेल भी सकते हैं।
आप कौन-कौन सी भाषाएँ बोल सकते हैं?
मैं Hindi, अंग्रेज़ी, खासी और निकोबारी बोल सकता हूँ।
हम्म हम्म।
आपके घर में खाना कौन बनाता है?
हमारे घर में माँ और पिताजी दोनों खाना बनाते हैं।
आपको स्कूल कौन पहुंचाता है?
मुझे स्कूल छोड़ने कभी माँ और कभी पिताजी आते हैं।
पेरेंट टीचर मीटिंग में कौन आता है?
पेरेंट टीचर मीटिंग में कभी माँ और कभी पिताजी आते हैं। आपको खाने में क्या पसंद है?
मुझे खिचड़ी खाना पसंद है।
आपके इलाके में कौन सा फल ज़्यादा मिलता है?
हमारे यहाँ अमरूद और पपीता ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन मुझे केला पसंद है। आप सुबह कब जागती हैं?
मैं सुबह छह बजे उठती हूँ।
क्या आप प्रतिदिन कसरत करती हैं?
हाँ, मैं योग करती हूँ।
आपके स्कूल में कोई योग शिक्षक है?
हाँ, हमारे स्कूल में योग शिक्षक हैं। वे हमें योग और दूसरे व्यायाम सिखाते हैं। आपको खेलना पसंद है?
हाँ, मुझे फुटबॉल खेलना पसंद है।
मुझे इंडोर गेम पसंद हैं। और आपको?
हाँ, मुझे भी। मैं टेबल टेनिस खेलता हूँ।
आप वीडियो गेम खेलते हैं?
नहीं, मुझे वीडियो गेम पसंद नहीं है। मुझे बाहर खेलना पसंद है, जैसे कबड्डी। आपके क्षेत्र में कौन सी नदी बहती है?
हमारे क्षेत्र में कोसी नदी बहती है। उसके किनारे बहुत सारे बगीचे हैं। हम सब वहाँ घूमने जाते हैं।
आप कहाँ घूमने जाते हैं?
हम पार्क में घूमने जाते हैं। हमारे शहर के बाहर एक पहाड़ है। यह घूमने की बहुत अच्छी जगह है। क्या आपके गाँव में खेत है?
हाँ हाँ, हमारे गाँव में बहुत खेत हैं। वहाँ जंगल भी हैं। उस जंगल में एक झरना है। आपने झरना देखा है?
नहीं, लेकिन मैं देखना चाहूँगा।
हमारे गाँव आना, हम आपको झरना दिखाएँगे। उफ, आज बहुत गर्मी हो रही है। अब बारिश होनी चाहिए। आपके क्षेत्र में मौसम कैसा है?
हमारे यहाँ का मौसम ज़्यादातर सामान्य या गर्म रहता है।
क्या आपने रेगिस्तान देखा है?
नहीं, मैंने रेगिस्तान नहीं देखा। वहाँ तो बहुत गर्मी होती है।
हाँ, लेकिन रात में ठंडी हो जाती है।
मैं भी रेगिस्तान देखना चाहता हूँ। मैं पिछली गर्मी की छुट्टियों में अपने परिवार के साथ पहाड़ों पर घूमने गया था।
वहाँ सर्दियों में बहुत बर्फ़ गिरती है।
आपका पसंदीदा त्योहार कौन सा है?
मेरा पसंदीदा त्योहार दिवाली है।
दिवाली मुझे भी बहुत पसंद है, लेकिन मुझे होली ज़्यादा पसंद है। होली में हम खूब रंग खेलते हैं।
त्योहारों में हम खूब मिठाइयाँ खाते हैं।
हाँ, जैसे सेवइयाँ ईद का खास पकवान है।
त्योहारों के समय मेले में घूमना भी बहुत अच्छा लगता है।
हाँ, मुझे भी घूमना पसंद है।
आपके स्कूल में स्वतंत्रता दिवस कैसे मनाया जाता है?
हम झंडा फहराते हैं, राष्ट्रगान गाते हैं, लड्डू भी खाते हैं। ऐसे ही गणतंत्र दिवस भी मनाते हैं।
दो अक्टूबर को गांधी जयंती पर हम स्वच्छता दिवस मनाते हैं।
हमारे स्कूल में मातृभाषा दिवस भी मनाया जाता है, जो हर वर्ष 21 फरवरी को होता है।
आपके घर में कौन-कौन रहते हैं?
मेरे घर में माँ पिताजी, दादा दादी जी, चाचा चाची और मेरी बहन है।
अच्छा, तो क्या आप कभी अपने मामा के घर गए हैं?
हाँ, मैं छुट्टी के दिनों में मामा के घर जाता हूँ। वहाँ बहुत अच्छा लगता है। वहाँ मेरे मामा मामी, मौसी और नाना नानी रहते हैं। हमारी नानी हमें बहुत कहानियाँ सुनाती हैं। क्या तुम भी अपने मामा के घर जाती हो?
हाँ, मैं तो अपने मामा और बुआ दोनों के घर जाती हूँ। मेरी बुआ के घर में एक कुत्ता और एक बिल्ली भी है।
मेरे घर में तो गाय और बछड़े हैं।
हमारे गाँव में भैंस और बकरियाँ भी हैं।
मेरे घर में एक तोता था। एक दिन वह पिंजरे से बाहर उड़ गया। मुझे बड़ा मज़ा आया। आप स्कूल की छुट्टियों में कहाँ घूमना पसंद करते हैं?
मुझे गर्मियों की छुट्टियों में पहाड़ों पर घूमना पसंद है।
इन छुट्टियों में आप कहाँ जाने वाली हैं?
मैं तो इन छुट्टियों में सिक्किम या कश्मीर जाने वाली हूँ।
मेरी इच्छा तो सर्दी की छुट्टियों में गोवा या अंडमान जाने की है।
अरे, अंडमान तो समुद्र के अंदर है, वहाँ कैसे जाते हैं?
वहाँ हवाई जहाज़ और पानी वाले जहाज़ दोनों से ही जा सकते हैं।
आप पढ़ लिख कर क्या करना चाहते हैं?
मैं लेखक बनना चाहता हूँ।
मैं अपने घरेलू व्यवसाय में सहयोग करूँगी।
जैसे किस तरह का व्यवसाय?
खेती बाड़ी, बागवानी, दुकान, कपड़े का व्यवसाय।
मैं राजनीति में जाना चाहता हूँ।
मेरा सपना एवरेस्ट पर जाने का है। मैं तो सैनिक बनना चाहती हूँ।